दमदार स्टाइल, शानदार स्टाइल से आज हम पढ़ेंगे जीन पियाजे मोबाइल से। जी हाँ साथियों, सभी का स्वागत है CG JOB EDUCATION में। जो नए हैं साथी सब्सक्राइब कर लेंगे हमारे चैनल को। हम बाल विकास में एक एक करके सभी सिद्धांत को देखने वाले हैं। इस वीडियो में आपको जीन पियाजे के बारे में बिल्कुल विस्तार से चर्चा करेंगे। तो हर दिन की आपकी मेथड, हर दिन का सिद्धांत आपका एक सिद्धांत देने वाले पर होगा। तो चलिए आज की हम क्लास शुरू करते हैं। जीन पियाजे, जिसका हम संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत इस वीडियो में देखने वाले हैं साथियों। तो चलिए हम सीधे वीडियो पर आते हैं। जीन पियाजे जो कि आपका स्विट्जरलैंड के निवासी हैं, इन्होंने क्या है जो है मनो अर्थात मनोवैज्ञानिक यह एक सिद्धांत कारक है, जिन्होंने बच्चों के मन को समझा, व्यक्ति के मन को समझा। इनका मानना है कि जैसे जैसे बच्चों में जैविक परिपक्वता आती है, वैसे वैसे वह वस्तुओं के बारे में अपने दिमाग में एक कॉन्सेप्ट बना लेते हैं। अर्थात जब बच्चे जो है जैविक रूप से परिपक्व होते जाते हैं, अर्थात जब वो बड़े होते जाते हैं, उनमें परिपक्वता आती जाती है, तो वह दिमाग में एक कॉन्सेप्ट बनाते जाते हैं, एक अवधारणा बनाते जाते हैं। ठीक है, ये कहना है जीन पियाजे का। अब जीन पियाजे की परिभाषा को पहले हम समझ लें कि आखिर ये कहता क्या है, इनकी परिभाषा कहती क्या है। तो बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता तथा नन्हे वैज्ञानिक है जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये बिंदु, आप इसको बिल्कुल रट लेंगे। आपके ये पॉइंट तीन लाइन का उठा के पूछता है आपके एग्जाम में। ठीक है, तो बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता, सक्रिय मतलब पूरे सक्रियता के साथ ज्ञान की निर्माण करने में, ज्ञान का रचना करने में लगे रहते हैं। इसलिए आप देखेंगे साथियों, जो बच्चे होते हैं वस्तुओं को तोड़ते हैं, मरोड़ते हैं, जोड़ते हैं, बार-बार उसको खोल खोल के प्रयास करते रहते हैं, क्योंकि वैज्ञानिक का भाई तो यही काम है ना। एक मैकेनिक वैज्ञानिक, मैकेनिकल जो वैज्ञानिक है मान लो, या कोई भी एक मिसाइल बनाने वाला वैज्ञानिक है, तो उसको जोड़ेगा, तोड़ेगा, बनाएगा, है ना। इस तरह से जो नन्हे बालक है वो भी क्या करता है, इसी तरीके का उपयोग करते हैं। इसलिए इसको नन्हे वैज्ञानिक कहा गया है, जो कि संसार के बारे में उनके सिद्धांत की जो रचना है इसी तरीके से करता है। ठीक है, चलिए अब संज्ञानात्मक विकास की यहाँ पर कॉन्सेप्ट की बात आती है साथियों। तो संज्ञानात्मक विकास के महत्वपूर्ण जो कॉन्सेप्ट है आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। इसमें हम चार कॉन्सेप्ट जो कि पढ़ने वाले हैं, जिसमें आपको देखने को मिलेगा अनुकूलन पहला, जिसमें हम समायोजन और आत्मसातकरण को पढ़ेंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बिंदु है संज्ञानात्मक विकास के जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम में ये कॉन्सेप्ट पूछा जाता है, ठीक है साथियों। बिल्कुल दूसरा हम देखेंगे साम्य धारण या संतुलन जिसे कहते हैं, इसी के अंतर्गत आपका तीसरा हम देखेंगे <coughs> स्कीम या स्कीमा। स्कीम देखिए, स्कीम देखेंगे और चौथा स्कीमा देखेंगे। तो आइए हम सीधे वीडियो पर आते हैं, इनको हम एक एक करके इन पॉइंट्स को समझते हैं। हम जल्दी इसलिए चल रहे हैं साथियों क्योंकि धकाधक हम सबको साए साए करने वाले हैं भाई, ठीक है। चलो, अनुकूलन जिसे अंग्रेजी में एडॉप्टेशन कहते हैं, तो वातावरण के अनुसार अपने आप को ढालना अनुकूलन कहलाता है। देखो, वातावरण के आधार पर अपने आप को कैसे ढालना। मान लो आप एकदम बड़े घर के हो भाई, आप कभी धूप में नहीं निकले हो, जब आप धूप में जाओगे तो आपको बहुत चुभेगा। मान लो आप गर्म इलाका के रहने वाले हो, आपको किसी ठंड इलाका में जाना पड़ रहा है, तो वहां आप स्वयं को ढालने में असहज रहेगा, लेकिन कुछ दिन जब आप वहां रुकोगे तो उसके हिसाब से स्वयं को ढाल लोगे, और यही अनुकूलन कहलाता है। अर्थात स्वयं को अनुकूल के आधार, वहां की परिस्थिति, वहां के माहौल के आधार पर जो है ढालना, यही क्या कहलाता है, अनुकूलन कहलाता है, जिसे अंग्रेजी में एडॉप्टेशन कहते हैं। अब ये एडॉप्टेशन दो तरीके से होंगी, एक तो होगी आत्मसातकरण और एक होगी समायोजन। अब ये जो आत्मसातकरण है और समायोजन है, ये अनुकूलन के अंदर कैसे होंगे? देखो, पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ जोड़ना आत्मसातकरण कहलाता है, और समायोजन, अब देखो भाई, जैसे मैं विदेश में जा रहा हूं तो वहां कार की स्टीयरिंग दूसरे दिशा में होती है, <coughs> ठीक है। तो अब मान लो यहां पर हम कौशलात्मक ज्ञान से अब इसको हम जो जोड़ें, तो मान लो पूर्व ज्ञान जैसे मुझे साइकिल चलाना आता है, ठीक है ना भाई, मुझे साइकिल चलाना आता है, और नए ज्ञान के साथ जब मैं जोड़ने की कोशिश, मतलब मुझे बाइक चलाना है। अब मैं बाइक चलाना तो नहीं जानता, लेकिन मुझे साइकिल चलाना आता है, है ना। तो मुझे पता है कि मैं हैंडल को पकड़ूंगा, बाइक के दोनों साइड पैर को रखूंगा, बस इसमें अपने पैडल को नहीं मारना है, एक्सीलेटर देना है। तो पूर्व ज्ञान हमारा यहाँ पर हेल्प कर रहा है ना। तो <coughs> देखो, अब देखो आत्मसातकरण में जो पूर्व ज्ञान है वो यदि हमारे नए ज्ञान को सीखने में हेल्प कर रहा है तो वो आत्मसातकरण हो जाएगा।
और जब पूर्व ज्ञान में परिवर्तन करके वातावरण के साथ तालमेल बैठाते हैं तो वो समायोजन कहलाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे परिवर्तन हो रहा है, देखो पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान के साथ हम जोड़ रहे हैं ना आत्मसातकरण में, लेकिन समायोजन में हम पूर्व ज्ञान में ही बदलाव कर रहे हैं। <coughs> पूर्व ज्ञान में ही हम बदलाव कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा, हमारा समायोजन कहलाएगा। ठीक है, अब देखो इसके बाद में हमारा आता है साम्य धारण या संतुलन जिसे बोलते हैं। तो इसके द्वारा बच्चा आत्मसातकरण और समायोजन की प्रक्रियाओं के बीच, अर्थात आत्मसातकरण और समायोजन, इन दोनों के बीच जब बच्चा संतुलन बनाता है तो ये कहलाता है हमारा साम्य धारण या संतुलन कहलाता है। ठीक है, अर्थात आत्मसातकरण और समायोजन के बीच की जो प्रक्रियाएं हैं उन पे संतुलन को बनाना। ठीक है, <coughs> उसके बाद देखिए स्कीम, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अब स्कीम क्या है? व्यवहारों का संगठन जिसे दोहराया जा सके स्कीम कहलाया। व्यवहारों का संगठन अर्थात किसी एक क्रिया को भिन्न भिन्न स्थिति में लागू करना ही स्कीम कहलाता है। जैसे मान लो बच्चों को ये जो नौ संख्या है, अब इसको हमको क्या करना है, जोड़ना सिखाना है। तो हम इसको भिन्न भिन्न क्रियाओं से दोहरा रहे हैं ना। पाँच धन चार बराबर भी नौ आएगा, हम बच्चों को बता देंगे। चार धन पाँच बराबर भी नौ आएगा, हम बच्चों को बता देंगे। ठीक है, छः धन तीन नौ आएगा। मतलब क्रिया नौ को ही हम भिन्न भिन्न स्थिति में लागू जब कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा, हमारा स्कीम कहलाएगा। एक ही क्रिया को, मतलब एक ही क्रिया क्या है, नौ, नौ को जोड़ने की क्रिया जो अनेक तरीकों से हो रहा है, तो यही कहलाएगा आपका स्कीम। समझ रहे हो ना? ठीक है बबुआ, चलो बबुआ आगे चलते हैं। देखो देखो मित्रों, स्कीमा क्या है। अब यहाँ पर स्कीमा की जब बात आती है तो स्कीमा ऐसी मानसिक प्रक्रिया है जिसका सामान्यीकरण की जा सके, नॉर्मलाइज। देखो अब सामान्यीकरण होगा कैसे? मानव के दिमाग में जो चीज़ें पहले से स्टोर होती है उनका उपयोग करके किसी विषय के प्रति एक धारणा बनाता है, वही स्कीमा है। अर्थात मनुष्य के दिमाग में जो जानकारी पहले से है वह उनका उपयोग कर रहा है और विषय के प्रति एक अवधारणा बनाता है, वह स्कीमा है। देखो स्कीमा को एक परिभाषा से तो आप नहीं समझ सकते हैं ना। जैसे अभी मैंने स्कीम को परिभाषा उदाहरण से दिया, ठीक वैसे ही स्कीमा को आप उदाहरण समझो। देखो एक दिन बालक एक पक्षी को देखता है, मान लो आप देखो एक बालक एक दिन जैसे मान लो कौवा देखा, <coughs> एक बच्चा अब उनके पापा से पूछता है कि पापा वो काय चिरई है, तो वो पापा उसका बोलता है कि बेटा वो कौवा है। ठीक है, अगले दिन फिर से एक चिड़िया देखता है, एक पक्षी देखता है, फिर बच्चा उसको देख के बोलता है कि पापा देखो कौवा, तो उसका पापा बोलता है नहीं बेटा ये कौवा नहीं कोयल है। तो देखो यहाँ पर बच्चों के मन में कौवा को लेकर अवधारणा बन रहा है कि कौवा काव काव करती है जबकि कोयल तो नहीं करता है ना। कौवा काला होता है, कौवा की आवाज़ मीठी नहीं होती जबकि कोयल की होती है। तो कौवा के प्रति उनके मन में कुछ कुछ अवधारणाएं बनती आ रही है जो कि कौवा की पहचान को और सुदृढ़ बनाता है। तो यही क्या कहलाएगा, हमारा स्कीमा कहलाएगा। ठीक है, स्कीम और स्कीमा बहुत ही सरल है मित्रों। <coughs> अब देखो यहाँ पे जब मैं बात किया हूँ जीन पियाजे की, तो हम उनके कंप्लीट थ्योरी पर बात कर रहे हैं ना। तो अब जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के जो चार अवस्थाएं हैं इनको भी हम साय साय देख लेते हैं भाई, हमारा काम पूरा साय साय हो रहा है, तो इन थ्योरी को भी समझने का जो काम है हमारा वो भी साय साय होगा। देखो अब संवेदी की ये जो जीन पियाजे की चार अवस्था हैं सब जानते हैं, संवेदी, पूर्व, मूर्त, औपचारिक। संवेदी, पूर्व, मूर्त, औपचारिक। मैंने शुरू में कहा संवेदी zero two two seven seven eleven eleven plus above, ठीक है, इलेवन से ऊपर, zero two two seven seven eleven eleven above. ये एक मेरे दिमाग में ऐसे बैठा है ना साथियों, मैं घूमते फिरते बता दूंगा इनका जो उम्र सीमा है। तो जीन पियाजे की चार अवस्था, संवेदी पेशी या क्रियात्मक अवस्था क्या होता है? पहली अवस्था ये जीरो से दो वर्ष तक की उम्र की अवस्था होती है। इस अवस्था में बालक ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से सीखता है। देखो ये जो शून्य से जन्म से लेकर जो दो वर्ष के बच्चा है ना, वो ज्ञानेंद्रियों का, पांच ज्ञानेंद्रिय होती है, जान रहे हो, आंख, कान, नाक, त्वचा, जीभ, है ना भाई। <coughs> तो पांच ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से वो सीखता है और इन्हीं अंगों से वो चीज़ों को भी देखता है। जैसे कोई भी वस्तु आप बच्चों को पकड़ाओगे देखना, वो मुंह में ले लेगा, वो टुकुर टुकुर देखेगा, मुंह में ले रहा है मतलब उसे स्वाद से पहचानने की कोशिश कर रहा है। वो सीख कर कैसे रहा है, संवेदी अंगों से, इंद्रियों से, है ना भाई। वो चख के पहचानने की कोशिश, वो टुकुर टुकुर देख के जानने की कोशिश कर रहा है, है ना, वो उसको छूने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि वह इन्हीं अपने ज्ञानेंद्रियों का उपयोग करके ही उसको क्या करता है, जानना चाहता है। तो ये जीरो से दो वर्ष की अवस्था होती है, ठीक है, यही संवेदी क्रियात्मक अवस्था है, बोलेंगे नहीं, ठीक है ना।
पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, संवेदी के बाद पूर्व, जिसको दो से सात वर्ष की जो उम्र है वो होती है। इसमें प्रतीकात्मक विचार उत्पन्न होते हैं भाई। <coughs> प्रतीकात्मक विचार याद रखना भाई, एकदम टू दी पॉइंट प्रश्न आता है एग्जाम में। यह क्रिया करने के पहले की अवस्था है, इसमें बच्चा अपने, देखो ये स्कूल जाने से पूर्व की अवस्था है, ठीक है। इसमें बच्चा सामने आने वाली चीज़ों को देखता है। देखिए वस्तुओं को जब एक चार पाँच साल का बालक को आप देखना, वो वस्तुओं को देखता भी है, समझता भी है कि हाँ ये ये गाड़ी, ये घोड़ा, ये साइकिल है, मोटर है, लेकिन उस पर क्रिया नहीं कर सकता। समझ रहे हो ना बात को? साइकिल को देख रहा है बच्चा, लेकिन वो का साइकिल से काम कर पाएगा क्या? नहीं। वो देख पाता है, वो केवल प्रतीकों के माध्यम से, प्रतीक मतलब <coughs> उस चित्र के माध्यम से, उस वस्तु के माध्यम से उसको क्या करता है, पहचान करता है। कब? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, ठीक है। उसके बाद चलो तीसरा आता है भाई हमारा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो इस अवस्था की जो उम्र सीमा है सात से ग्यारह वर्ष होती है। इस अवस्था में मूर्त चीजों पर तर्क करना मानसिक कार्य। अब देखो मूर्त संक्रियात्मक, मूर्त चीजें अर्थात मूर्त मतलब यहां पर होता है ठोस, अर्थात जो ठोस रूप में है। मान लो बच्चे को बोल देंगे कि बच्चों हाथी के बारे में बताओ, तो वो नहीं बताएंगे। क्यों? क्योंकि मूर्त रूप में उसको देखा नहीं है। लेकिन जो सामने आंख के सामने होगा, जैसे हाथी है तो वो बता देगा कि हाथी के ये होते हैं, पैर होते हैं, हाथ पैर होते हैं, है ना। तो वो मूर्त चीजों के बारे में वो तर्क कर सकता है, मानसिक कार्य भी करने लगता। इस अवस्था में बच्चा सामने रखी हुई चीजों को देखकर ही, देखकर छू सकता है, कुछ भी कर सकता है। सामने में कोई वस्तु रखी है, वो कुछ भी कर सकता है, उसके बारे में चिंतन मनन, ठीक है ना। तो इस जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में भार, मुद्रा के बारे में बच्चों को आप देखना भाई, चौथी पांचवी के बच्चे मुद्रा अर्थात पैसे कौड़ी के बारे में जान लेते हैं, जानते हैं ना, जो पहली दूसरी तीसरी चौथी पांचवी पढ़ता है के रुपया पैसा अर्थात मुद्रा माने पैसा से ही, ठीक है ना। वैसे ही भार के बारे में, वजन के बारे में वो जान लेते हैं, किसका भार ज्यादा है किसका कम। संरक्षण के नियम भी जानते हैं, क्रम को भी जमाना जानते हैं, कौन पहले आएगा कौन बाद में आएगा, ठीक है ना, समझ गए। तो ये है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इन तमाम गुण जो है मूर्त अवस्था में विकसित हो जाता है। अंतिम है संज्ञानात्मक विकास के जीन पियाजे का औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जो कि 11 से 15 या 11 से ऊपर भी हम इसको बोलते हैं भाई, ठीक है।
चलो 11 वर्ष से 15 वर्ष की जो उम्र है इसमें बालक अमूर्त तर्क और चिंतन। अब अमूर्त मतलब जो चीजें सामने ना हो, मान लो बच्चा कभी नहीं देखा है दिल्ली के बारे में, लेकिन वो बता सकता है कि दिल्ली में बड़े-बड़े दुकान होंगे, रसगुल्ला, गुलाम, गुलाब जामुन, जलबेली, दुनिया भर का होगा, है ना। वो बच्चा क्या है, चिंतन कर ले रहा है, अमूर्त चिंतन, जो ठोस रूप में सामने नहीं दिखाई दे रहा उसके बारे में भी वो तर्क और चिंतन कर पा रहा है। अर्थात ये संज्ञान की सबसे उच्च अवस्था है भाई। इस अवस्था में बालक मतलब जो स्टेज चल रहा है ना उसमें सबसे उच्च है, संज्ञान कर सकता है, वो ज्ञान उनको हो जाता है। कब? 11 वर्ष से जैसे ही ऊपर होता है बालक, उसमें औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में बालक पहुंच जाता है। तो ठीक है साथियों, ये रहा जीन पियाजे। जीन पियाजे की जितने भी अवस्था है, आखिर जीन पियाजे हैं कहाँ के, कौन से वैज्ञानिक हैं, उनके मत क्या थे, उन्होंने कौन सी अवस्थाओं के बारे में बताया, सभी चीजें हमने इस वीडियो में जीन पियाजे के बारे में हमने जान लिया है। एक एक करके हम वीडियो लाते चलेंगे साथियों, आप सबके लिए जितने भी सिद्धांत देने वाले हैं। मैं इसलिए ये वीडियो चला रहा हूं क्योंकि आप सभी बोल रहे थे कि सर प्रमुख सिद्धांत देने वालों के बारे में बताओ, ठीक है। तो यही वजह है कि मैं इन तमाम के बारे में आप सभी साथियों को बताया हूं, जो कि आशा है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अ, कल के हम वीडियो में या अगला वीडियो आज ही मैं जा, जारी कर सकता हूं, ठीक है। मुझे टाइम मिला तो मैं आज ही वीडियो बना दूंगा। लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिकता सिद्धांत को लेकर मैं वीडियो बनाऊंगा, जो कि आपके लिए सबसे ज्यादा यूजफुल है। सभी सिद्धांत देने वाले सिद्धांत कारक पर ही मैं वीडियो बना रहा हूं, आपको रेगुलर वीडियो मिलती रहेंगी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजों पर, ठीक है। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।